नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं Ankit Awasthi, आप हैं मेरे साथ में 15 मिनट में 15 समाचार में, जो कि इंपॉर्टेंट है रेलवे, एसएससी, बैंकिंग सभी एग्जाम्स के लिए और डिफेंस के एग्जाम्स के लिए भी। जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए और पढ़ना शुरू करिए कि क्या कुछ खास है आज के सेशन में। सेशन की शुरुआत में हमेशा की तरह सबसे महत्वपूर्ण जानकारियों में सबसे पहली जानकारी रेफरल कोड के संबंध में। यदि आप जुड़ना चाहते हैं Unacademy पर मेरे साथ तो use my referral code Ankit ten to get instant ten percent discount all on Unacademy subscriptions. ठीक है, इसकी वजह से आप लोगों को जितने भी कोर्सेज परचेज करने हैं उन सभी पर दस परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है। यदि आप मेरे साथ स्पेशल क्लासेस देखना चाहते हैं तो स्पेशल क्लासेस के लिए भी आपको ten percent discount, sorry free में आपको स्पेशल क्लासेस में भी एंट्री मिल जाती है। वर्तमान में एसएससी में मेरा इंडियन इकोनॉमी का कोर्स चल रहा है। यदि आप स्टैटिक जीके पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल फाउंडेशन से, तो आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे साथ में है विपुल, अंकित, नीलू, हर्ष, अंजलि, दलपत, दीपिका, ज्योति, ज्ञानेंद्र, आरती, स्नेहा, सभी साथियों को वेरी गुड इवनिंग। सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए और पढ़ना शुरू करिए क्या कुछ खास है आज के सवालों में। सबसे पहला सवाल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग टूल्स का उपयोग करके शिकायतें दर्ज करने के लिए सीपीजी आरएएमएस नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो साथियों, हाल ही में इस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा। असल में ये होगा क्या, ये ग्रीवांस का एनालिसिस करेगा। ग्रीवांस क्या होती हैं? शिकायतें होती हैं। शिकायतें किससे? सेना में अगर किसी को कोई शिकायतें हैं तो डिफेंस मिनिस्ट्री में जो शिकायतें हैं उनके लिए ये ऑटोमेटिक शिकायत रिड्रेसल का काम करेगा। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड का मतलब हुआ कि ये ऑटोमेटिक सवालों के जवाब भी देगा, अगर if, if required तो ये ऑटोमेटिक आंसर भी देगा। ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में एआई पावर बेस्ड तो हमने ये पढ़ ही लिया, और इसके अंदर होगा क्या, इसका नाम है centralised public grievance redressal and monitoring system, जिसके तहत यह कार्यक्रम किया गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं साथियों। अगला प्रश्न जो है आपके लिए वो महत्वपूर्ण है। किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े तैरते सौर पैनल फार्मों में से एक का अनावरण किया है? दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ, याद रखिएगा साथियों, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर पैनल फार्म कहां पर बनाया गया है? तो आंसर है सिंगापुर में बनाया गया है। ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। सिंगापुर वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क, यानी पानी के अंदर सोलर पार्क। अब आप पूछेंगे सर इसके फायदे क्या होंगे? देखिए इसके दो फायदे होते हैं। पहला तो ये है कि ये जो पानी का जो सरफेस एरिया है उसको कवर कर लेंगे। नंबर दूसरा, मतलब इनको जमीन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सिंगापुर वैसे भी बहुत छोटा सा है। दूसरा इसका बड़ा फायदा ये होता है कि जो वाटर है उसका इवोपरेशन रुकेगा, तो इवोपरेशन रुकेगा तो पानी के अंदर जो पानी की कमी हो सकती है उसको रोका जा सकेगा। तो इस प्रकार से पानी में तैरता हुआ सोलर पार्क इनके द्वारा बना दिया गया है और दुनिया का सबसे बड़ा है। इसमें चार हजार टन कार्बन डाइऑक्साइड का जो मतलब वो है कमी की जा सकेगी इसकी वजह से। तो आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से सोलर पैनल फार्म है जो 45 फुटबॉल फील्ड्स के बराबर है। पानी में इस प्रकार से इन्हें बनाया गया है और ये इलेक्ट्रिसिटी को पैदा करेंगे, ठीक है ना। सिंगापुर कंट्री एशिया की ही है और यहाँ पर सिंगापुर दिनार जो है वो करेंसी चलती है। स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो है वो सिंगापुर के किनारे ही पड़ती है, ठीक है ना। सिंगापुर के प्रधानमंत्री जो हैं वो ली सीन लुंग हैं, इन्हें आप याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। फ्लोटिंग सिंगापुर, बिल्कुल शिव, बिल्कुल शिवराज बिल्कुल सही कह रहे हो। आशुतोष ओझा गुड इवनिंग, है ना। तो आगे चलते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। किस राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से फसल बीमा योजना PMFBY की समय सीमा 23 जुलाई तक बढ़ाने का अनुरोध किया है? तो साथियों ये अनुरोध किया है हाल ही के अंदर महाराष्ट्र सरकार के द्वारा, और महाराष्ट्र सरकार ने केंद्र सरकार से कहा है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत जो है किसानों के लिए कट ऑफ तिथि जो है 23 जुलाई तक बढ़ाने की बात की जानी चाहिए। अब आप पूछेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना अल्टीमेटली है क्या? तो साथियों खरीफ, रबी और जो अपनी जायद की फसलें होती हैं, इन फसलों के लिए प्रधानमंत्री के द्वारा 18 फरवरी 2016 को इस फसल, इस बीमा योजना का अनावरण किया गया था। इसमें किया क्या गया था कि यदि मान लीजिए कि फसल बोने के बाद किसान की फसल अगर नुकसान हो जाए तो उसको एक बीमा रकम दी जाती है। मान लीजिए कि अगर आपने खरीफ की फसल बोई, खरीफ की फसल बोई तो आपकी जो कुल लागत है उसका 2% आपको देना पड़ेगा एज ए बीमा की रकम। उसके बाद सरकार आपका पूरा एनालिसिस करके आपका पूरा पैसा रिटर्न कर देगी। क्लियर है? इसी प्रकार से साथियों, इसी प्रकार से अगर रबी की फसल है तो उसमें 1.5% जो है वो फसल के ऊपर रिटर्न कर दिया जाएगा। खरीफ और रबी की फसलों के अंदर ये जो काम है ये तो आपने सुन ही लिया। इसी प्रकार से अगर कोई भी कमर्शियल या हॉर्टिकल्चर की फसल है तो उस पर 5% फसल का मतलब उत्पादन करके लौटा दिया जाएगा, ठीक है ना। हाँ जी, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं साथियों। तो ये मैंने आपको बता दिया कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में, और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है वो सामान्य बीमा कंपनियों के द्वारा कार्यान्वित की जा रही है। कृषान मतलब कृषि मंत्रालय के द्वारा इसे चलाया जाता है। कौन सा राज्य राज्य के सबसे बड़े पारंपरिक लोक त्योहारों में से एक आशा बोनालू उत्सव मना रहा है? तो आशा बोनालू उत्सव जो है वो तेलंगाना के द्वारा मनाया जा रहा है। तो बोनालू उत्सव कहाँ मनाया जा रहा है? तो विश्वजीत साहब बिल्कुल बिल्कुल पढ़ाएंगे बेटा, बिल्कुल पढ़ाएंगे, पढ़ा ही रहे हैं, पढ़ते रहिए। अमर पात्रा सुबह ही पढ़ाया था बेटा, उस कटिंग करवा के डाल देंगे, है ना, इवनिंग तक डाल देंगे, ठीक है ना, चिंता मत करिएगा, ठीक है। हाँ जी, हाँ, की एंड का, ठीक है भैया, बिल्कुल ठीक है, आप भी अच्छी बात बोल रहे हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ मैनेज की जाए, है ना। आपके लिए बस ये मेरा कमिटमेंट है, इसलिए इस क्लास को लेके आता हूँ, अदरवाइज मेरे को ना इस क्लास को आपकी इन्फॉर्मेशन मैं वीकली भी आपसे साझा कर सकता हूँ, बट विद्यार्थियों का कहना है कि इस क्लास को लेके आते रहिए, तो मैं 15 मिनट इसके लिए भी अलग से इन्वेस्ट कर रहा हूँ। आप इस मतलब इस काम को केवल अपने नोट्स के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि ये कमिटमेंट है जिसे मैं पूरा कर रहा हूँ, इस आधार पर लीजिए। हाँ जी, ऐश्वर्या जोशी बताइए बेटा, क्या क्या कमेंट है बताइए। हाँ जी, आगे चलते हैं साथियों।
<clears throat> तो हमने बता दिया आप लोगों को इसमें क्या होता है कि इसमें मतलब ये जो त्योहार है इसके अंतर्गत जो है वो अकाना मदाना टेम्पल के अंदर पूजा की जाती है, बोनालू फेस्टिवल जो है ये मनाया जाता है, ठीक है ना। तो ये annual month long state festival है और ये जुलाई 11 को मनाना शुरू किया गया था और ये 8 अगस्त तक मनाया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। तेलंगाना से आगे निकलते हुए चीन से भिक्षु फल की खेती अब किस राज्य में शुरू की गई है? मॉन्क फ्रूट, मॉन्क फ्रूट कहा गया है, तो ये मैं आपको बता देता हूं। क्यूट रिया कमेंट आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं क्यूट रिया, तुम्हारे कमेंट भी आ रहे हैं। तो भैया कौन सी जगह मॉन्क फ्रूट पैदा किया जा रहा है? तो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में किया जा रहा है। तो बिल्कुल भाई, चीन के अंदर से पहले तो मतलब तिब्बती लोग आए, अब उनका फल भी आ गया है, है ना। तो ये कौन सा फल हो गया? तो ये हमने आपको बता दिया, चीन का भिक्षु फल जिसको आप मॉन्क फ्रूट कहते हैं वो आ चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न बना है साथियों आप लोगों के सामने, हिमाचल प्रदेश से आगे किस राज्य ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना का अनावरण किया है? तो साथियों इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना हाल ही में रैपिडो के माध्यम से कर्नाटक के द्वारा यूज किया गया है। यानी कि अब आप यहां पर जो है वो इलेक्ट्रिक बाइक्स भी टैक्सी में यूज कर पाएंगे। Karnataka electric bike taxi scheme आई है जिसके अंतर्गत जो भी लोग मतलब टैक्सी से यात्रा करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रिक टैक्सी यानी इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी उनके लिए उपलब्ध करवाई जा रही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कर्नाटका के अंदर इस काम को शुरू किया गया है। इसके अंतर्गत क्या होगा कि यहाँ पर कोई भी ट्रिप करने के लिए 10 किलोमीटर से ज़्यादा का राइड नहीं होना चाहिए और इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी का उपयोग यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं साथियों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रुद्राक्ष सम्मेलन केंद्र उद्घाटन कहां पर किया है? तो साथियों वाराणसी के अंदर प्रधानमंत्री के द्वारा रुद्राक्ष नाम से एक कन्वेंशन सेंटर, कॉपरेशन सेंटर जो है वो स्थापित किया गया है। यहाँ पर रुद्राक्ष इन वाराणसी शुरू किया गया है। International cooperation and convention centre Rudraksh in Varanasi उद्घाटन किया गया है। इसको जापान के सहयोग से बनाया गया है। ये कन्वेंशन सेंटर जापान के सहयोग से यहाँ पर बनाया गया है, ठीक है ना। जापान की मदद से बनाया गया स्टेट ऑफ आर्ट है। वाराणसी के अंदर अट्रैक्टिव डेस्टिनेशंस में से ये एक होगा। यहाँ पर बिजनेस पर्सन्स जो हैं वो भी आकर के बैठ सकेंगे, एक मीटिंग कर सकेंगे। ऑडिटोरियम की तरह से यहाँ पर विकसित किया गया है। इसमें होगा क्या, इसमें 1200 लोगों का एक ऑडिटोरियम है, 3 एकड़ में ये फैला हुआ है। 150 लोग यहाँ पर दो मीटिंग हॉल में बैठ सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर एल्यूमिनियम के 108 सांकेतिक रुद्राक्ष लगे हुए हैं, यानी चारों तरफ रुद्राक्ष लगे हुए हैं। एक गैलरी भी बनाई गई है जिसमें विश्व प्रदर्शनी की सुविधा आयोजित की जा सकेगी। इसे सौर प्लांट से चलाया जाएगा। एक प्रकार से वाराणसी के लिए एक कन्वेंशन सेंटर जहां पर लोग आकर के बातचीत कर सकेंगे, ये सारे काम हो सकेंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं साथियों, गुजरात के गिफ्ट सिटी में दीर्घायु वित्त हब के लिए, मतलब एक लॉन्गेटिविटी फाइनेंशियल हब गुजरात के अंदर विकसित किया जा रहा है। तो इसके लिए गिफ्ट सिटी रेगुलेटर IFSCA ने इसके लिए एक एक्सपर्ट समिति का गठन किया है। यहां पर होगा क्या, आपको मालूम होना चाहिए कि गुजरात के अंदर फाइनेंशियल सिटी का निर्माण किया जा रहा है। तो एक्सपर्ट सिटी जो है वो IFSCA के लिए एक प्रकार का सजेशन देगा जो यहाँ पर कार्य करेगा। अब IFSCA क्या है? तो ये international financial service centre authority है, उसके द्वारा गांधीनगर के अंदर गिफ्ट सिटी के अंदर इस कार्य को विकसित किया जा रहा है। Indian academy of highway engineers ने किस शहर में CATTS की स्थापना के लिए न्यू साउथ वेल्स विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? हाल ही में नोएडा के द्वारा विकास किया गया। इसमें होगा क्या? Centre for advance transportation technology and system, यानी कि एडवांस टेक्नोलॉजी के लिए यहां पर सेंटर डेवलप किया जा रहा है ट्रांसपोर्टेशन को विकसित करने के लिए। न्यू साउथ वेल्स के एक कॉलेज के साथ में मिलकर के यह कार्य नोएडा के अंदर किया जा रहा है। किसने किया है? तो Indian academy of highway engineers के द्वारा यह कार्य किया गया है ताकि जो ट्रांसपोर्टेशन है उसे और ज़्यादा उन्नत बनाया जा सके। निम्नलिखित में से किस तीन बार की राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता अभिनेत्री का हाल ही में निधन हो गया है? तो साथियों हाल ही में सुरेखा सीकरी, अगर आप इन्हें जानते हो तो ये बालिका वधू करके एक सीरियल आता है, उसमें भी मतलब इनका काफ़ी योगदान है, है ना। तो इनका हाल ही में साथियों इनका निधन हो गया है। सुरेखा सीकरी पिछहत्तर वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है, ठीक है ना। नेशनल अवार्ड विनर रह चुकी हैं ये सुरेखा सीकरी, है ना। इनको सुबह हृदयाघात हुआ जिससे इनकी मौत हो गई है, ठीक है। हाँ जी, बॉलीवुड बॉलीवुड की कई सेलिब्रिटीज़ ने इनके मतलब इनको याद किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। हीट सहनशील कोविड 19 वैक्सीन निर्माण किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो साथियों कोविड 19 वैक्सीन का जो फॉर्मूला है यह हाल ही में IISc Bengaluru के द्वारा विकसित किया गया है मिनवैक्स के नाम से। तो ये होगा क्या कि किसी भी वेरिएंट के खिलाफ इसको यूज कर सकते हो और इसके अंदर गर्मी की वजह से ये खराब नहीं होगा, यानी टेम्परेचर सेंसिटिव होगा ये, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं साथियों, टेम्परेचर सेंसिटिव दवा जो है वो IISc के द्वारा विकसित की गई है। इसके साथ ही अगले प्रश्न में हरियाणा सरकार ने किस वर्ष खेलो इंडिया यूथ गेम आयोजित करने का निर्णय लिया है? तो 2022 के अंदर हरियाणा के अंदर Khelo India youth game Panchkula Haryana में आयोजित किए जाएंगे। तो खेलो इंडिया यूथ गेम जो 2021 वाले थे ये 2022 में पंचकुला हरियाणा के अंदर आयोजित किए जाएंगे, आप इसे याद रख सकते हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ ही खेलो इंडिया यूथ गेम फरवरी 2022 ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं, Malleswaram government boys high school satellite विकसित करने वाला देश का पहला सरकारी स्कूल बन गया है। यह स्कूल है कहाँ? तो ये साथियों बेंगलुरु के अंदर स्थित है। Government school in Bengaluru to develop 75 satellites, ठीक है। इसके साथ साथ साथियों यहां पर आगे की तरफ बढ़ते हैं और अगला प्रश्न बनता है स्पोर्ट्स का। चौदह एक दिवसीय शतक बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज कौन हैं? तो साथियों एक दिवसीय शतक लगाने वाले जो सबसे बड़े खिलाड़ी बने हैं वो बाबर आजम हैं, अफगानिस्तान के हैं। वहां पर तालिबान शतक लगा रहा है, यहां पर ये शतक लगा रहे हैं। इनके बारे में आप ये बात जान सकते हैं, ठीक है ना। हाँ जी, इंडियन वुमेन लीग कंप्लीट हो चुका है और ये सारी जानकारी आपको याद रख लेनी चाहिए।
माफ़ी चाह रहा हूँ, ये अफगानिस्तान से नहीं है यार, ये बांग्लादेश से हैं। हम्म, बाबर आजम, ठीक है, हाँ जी। तो ये मतलब आ, इनके बारे में आप बाबर आजम और ले भाई साहब ये पाकिस्तान से, सॉरी भाई क्रिकेट में नॉलेज मेरा बिल्कुल जीरो है, है ना, तो आप लोग ज़्यादा समझदार हैं, पढ़ लीजिएगा। तो ये वनडे के अंदर बाबर आजम जो है सबसे ज़्यादा शतक वो लगाने वाले हो चुके हैं, चौदह शतक जो हो चुके हैं बाबर आजम के नाम पर है, है ना। आगे चलते हैं साथियों, बाबर आजम पाकिस्तान के कैप्टन हैं। सॉरी भाई, मतलब बिल्कुल भी नॉलेज क्रिकेट का नहीं है हमको। गोकुलम केरल एफसी को एएफसी क्लब चैंपियनशिप 2020-21 में किस देश का प्रतिनिधित्व करना है? तो साथियों इसे कोपा अमेरिका के बारे में मैं आपको बता दूं तो 2021 के अंदर इंडिया को प्रतिनिधित्व करना है, ठीक है। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही साथियों आज के सेशन में। Thank you so much, अपना ख्याल रखें। यदि Unacademy पर जुड़कर हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो use my referral code Ankit ten to access live classes, test series and doubt clearing sessions. इसके लिए गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लें, मोबाइल नंबर से अपने आप को रजिस्टर कर लें। गोल में आपके सामने तमाम ऑप्शंस दिए गए हैं, रेफरल कोड अंकित टेन लगाकर टेन परसेंट डिस्काउंट इमीडिएटली प्राप्त कर लें। Thank you so much. इस क्लास की कंटेंट की पीडीएफ आप लोगों को मेरे Telegram channel Ankit Awasthi sir पर प्राप्त हो जाएगी। धन्यवाद।